इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Flutiprl Nasal Spray एक स्टेरॉइड है। यह बहती नाक, छींकने और साइनस की परेशानी जैसे एलर्जिक राइनाइटिस के लक्षणों से राहत देता है। यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों के उत्पादन को अवरुद्ध करके काम करता है जो सूजन यानी कि सूजन और एलर्जी का कारण बनते हैं। इस प्रकार आपकी नाक में परेशानी और जलन से राहत मिलती है। आपको इसे हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन इसका पूरा लाभ पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। स्प्रे का पूरा असर होने में कुछ दिन लग सकते हैं। यदि आपको एक सप्ताह के बाद भी अपने लक्षणों में सुधार नहीं दिखाई देता है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। Flutiprl Nasal Spray के सबसे आम Side effects में जलन या खुजली जैसी नाक संबंधी परेशानी शामिल है। यह कुछ रोगियों में नाक से खून बहना, नाक में सूजन और सिरदर्द भी पैदा कर सकता है। अपने चिकित्सक से बात करें यदि आप साइड इफ़ेक्ट के बारे में चिंतित हैं या वे दूर नहीं जाते हैं। यह दवा आपके शरीर की संक्रमण से लड़ने की क्षमता को कम कर सकती है, इसलिए चिकन पॉक्स, खसरा या तपेदिक वाले किसी व्यक्ति से दूर रहने की कोशिश करें। सामान्य तौर पर आपको उन स्थितियों से बचने की कोशिश करनी चाहिए जो आपके लक्षणों को बदतर बनाती हैं। पराग और धूल के कण जैसी चीज़ें और धूम्रपान से बचना सबसे अच्छा होगा। इस दवा का उपयोग शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को यह बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं। अपनी स्वास्थ्य देखभाल टीम के साथ जोखिम और लाभों पर चर्चा करें। यदि आप लंबे समय तक इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपका डॉक्टर आपकी प्रगति की जांच के लिए उपचार की अवधि के दौरान कुछ चिकित्सा परीक्षण करना चाह सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।